मतलब अगर test series नहीं थी तो मैं कुछ भी नहीं थी था उसके बाद मैं third grade teacher था उसके बाद मैं second grade teacher था फिर assistant jailer मैं RPSC top की थी फिर हो school lecturer था फिर इसी school के अंदर आज मैं आप से हो मुखातिब हो रहा हूँ इसी school के अंदर मैंने एक exam दिया था assistant commander का उसमें मैं हो select हुआ था और उसके बाद मैं college lecturer भी मैं हो रहा था और फिर RS2012 के अंदर 108 भी मेरी है वो merit आई थी तो उसके मैं वर्तमान में है और राजस्तान तैसिलदार सेवा के अंदर हूँ और वहाँ पर भी मैं एक आपको बात बताऊंगा देखे इस्वर अपने से क्या चाता है कब चाता है कि अपने को जीवन में कभी भी उदास नहीं होना ची आर-एस के अंदर मेरी 108 ही merit थी और उसके अंदर मेरे को DSP मिल रहा था लेकिन दुर्भाग्य ऐसा रहा कि मैं है वो फश्ट वेटिंग में रह गया थोड़ा सार मुझे दुख हुआ कि यार अपन फश्ट वेटिंग में रह गये और उसके जिश्ट एक मैने के बाद मै अपना था वो D आगे से हट गया और मैं SP बन गया बात यह है कि अपन जीवन कंदर चाहते क्या है अपने आपको कितना डिवोट कर पाते हैं तो आज मुझे है वो IS कंदर 117 मेरी है वो मिली और मैं जनरल किटेगरी से हो बिलोंग करता हूं तो मुझे IPS मिला मैं यहां पर र प्यारी कर रहा हूं और इस बार मुझे आसा है कि हिंदी माजियम कंदर आईएस में किसी की अभी तक फ़स्ट मेरिट नहीं आई है और मेरी यह पूरी की तमन्ना है कि कम से कम में यहां उस इस्तान तक है और पहुंचो कि जीवन आपको शिरफ कहा जाता है कि चोरा सी लाक योनियों के बाद में एक बार आदमी को जीवन मिलता है तो बहुती सांदार आप लोगों को है वो जीवन मिला है इस जीवन को आप इंजोई कीजिए कभी भी घमंड मत कीजिए चाहे आप जीवन में कुछ भी बन जाओ हमेशा बहतरीन रहिए और आप लोगों से मैं आश करता हूं कि अगले साल जब प्रोग्राम होगा तो आप सब लोग है वो यहां पर आने का मोका मिले थोड़ी सी देर पहले मैं देख रहा था कि माला हीं कम पड़ रही थी अगले साल इतनी संख्या माना कि सब माला हीं कम पड़ जाए इतनी संख्या में यहां पर आना और तब इनको है और रियल खुशी होगी इस कोचिंग संस्तान को पुने मैं एक बार है इस कोचिंग संस्तान को बहुत-बहुत दिन्यवाद देता हूँ हमेशा दिमाग में एक बात ध्यान डखिएगा कि मुझे किसी मेगजीन के cover page प्याना है या YouTube के उपर एने एक वीडियो चलते हैं तो मुझे बहुत खुशी होती है आप ये अपने जिवन में एसे target रखना और हमेशा युवाओं को है वो प्रेणा देते रहना कभी selection होने के बाद में ये मत कहना कि एक्जाम बड़ा hard है हमेशा ये कहना